हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir पे। फ्रेंड्स, आज की सुबह की खबर देखकर मेरे भी मन में कुछ निराशा हुई, लेकिन आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपके सामने जो हेडलाइन दिख रहा होगा, कोरोना की स्थिति देखता होगा शिक्षक बहाली का शेड्यूल। इससे पहले भी शिक्षा मंत्री बताए थे कि अगर कोरोना की स्थिति सही रही तो जिस अनुसार तय है पहले का शेड्यूल, उसी पर काउंसलिंग होगा और नियुक्ति पत्र भी ससमय दिया जाएगा। देखिए, जिस तरह कोरोना का केस अभी बढ़ रहा है, सभी लोग संशय में हैं कि कैसे भी आ, जो निर्धारित शेड्यूल है उसके अनुसार काउंसलिंग और सारा कार्य हो सके। लेकिन आपको इसमें एकजुट रहने की ज़रूरत है। अगर शिक्षा विभाग इसको अनदेखी करती है, मतलब बात को टालने की कोशिश कर रही है, तो इसमें आपको सजग रहना होगा। अगर हम लोग कोई भी वीडियो इसके खिलाफ बनाते हैं, मतलब सरकार के खिलाफ बनाते हैं कि आप गलत कर रहे हैं, तो सजग रहने का मतलब है आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, है ना, जिससे कि यह आवाज़ आगे तक उठ सके। देखिए क्या है आज की न्यूज़ में, इसको देखते हैं। इसके बाद और भी बात करने वाले हैं। कुछ कुछ अभ्यर्थी कमेंट किए हैं कहाँ का शेड्यूल उनको चाहिए, वह भी प्रोवाइड करवाएंगे। देखिए, कोरोना की स्थिति देखता होगा शिक्षक बहाली का शेड्यूल। अपर मुख्य सचिव बोले, स्थिति है ना बताना मुश्किल है। चलिए देखते हैं इसको डिटेल से। कोरोना की तीसरी लहर के बीच प्रारंभिक और हाई स्कूल में शिक्षक बहाली शिक्षा विभाग के लिए बड़ी चुनौती है। कोरोना के केस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे में शिक्षक अभ्यर्थी की भी दुविधा बढ़ रही है। स्वाभाविक है, निर्धारित शेड्यूल के अनुसार शिक्षक बहाली प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। इस पर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने कहा कि विभिन्न कारणों से बहाली प्रक्रिया में पहले ही देर हो चुकी है, इसलिए विभाग का प्रयास है कि निर्धारित शेड्यूल पर प्रक्रिया पूरी करा ली जाए। वैसे आगे कोरोना की क्या स्थिति होगी कहना मुश्किल है। कुछ जिलों में प्रारंभिक शिक्षक बहाली के लिए कई नियोजन इकाइयों की काउंसलिंग रद्द किए जाने हैं और अभ्यर्थी द्वारा हंगामा करने के मामले पर अपर मुख्य सचिव ने कहा कि पूरे मामले को मुख्यालय देख रहा है। सभी डीओ से कहा गया है कि एक भी गलत अभ्यर्थी चयनित हुए तो डीओ सहित जिम्मेदार एक भी अधिकारी को बख्शा नहीं जाएगा। दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। प्रारंभिक स्कूल में शिक्षक बहाली मामले में तीसरे चरण में सत्रह से अट्ठाईस तक तेरह सौ अड़सठ नियोजन इकाइयों में बारह हज़ार चार सौ पंचानवे पदों के लिए काउंसलिंग होनी है। हाई स्कूल में बत्तीस हज़ार सात सौ चौदह शिक्षकों की बहाली के लिए काउंसलिंग की तिथि आठ फरवरी से निर्धारित है। ऐसे में क्या होगा अगर कोरोना की स्थिति सही रही तो हर वक्त शिक्षा मंत्री और अपर मुख्य सचिव अभी भी बोले है ना न्यूज़ के माध्यम से कि काउंसलिंग करा लिया जाएगा, लेकिन अभी नियोजन इकाइयों की स्थिति इस तरह बिगड़ी हुई है कि आपको पता होगा आए दिन वीडियो वायरल हो रहा है। मैंने अपने चैनल के माध्यम से भी आपको दिखाया कि कुछ पैसा होगा ही, मतलब मांग करके वहाँ के अधिकारी लोग है ना डिमांड कर रहे हैं बच्चे से, मतलब जो है अभ्यर्थी से नहीं देने पर वहाँ की काउंसलिंग रद्द करने का संशय जताया जा रहा है कई कारणों से, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। चलिए आगे की बात बाद में बात करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, please subscribe my channel for the latest update.